INDIA LEGAL presents Courts Roundup.
नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ पूजा कव्या गोमा। कोर्ट्स राउंडअप में आप सभी का स्वागत है। इस बुलेटिन में अगले आधे घंटे हम आपको कोर्ट से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से रूबरू करवाएँगे। कोर्ट की कार्यवाही और सुप्रीम कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट और लोअर कोर्ट तक के फैसलों को आपके सामने रखेंगे। आगे बढ़ने से पहले नजर डाल लेते हैं हेडलाइंस पर। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को सामुदायिक रसोई नीति बनाने का दिया आखिरी मौका, कहा राज्यों के साथ मिलकर देशव्यापी नीति बनाएं, सुनिश्चित करें कि कोई भूख से ना मरे। सुप्रीम कोर्ट ने तिरुपति तिरुमला के दैनिक कार्यों में दखल देने का किया मना, कहा मंदिर के कार्यकांड में कोर्ट का हस्तक्षेप नहीं, पूजा अर्चना के मानक नहीं माने जाने पर डाली गई याचिका। पश्चिम बंगाल की याचिका का केंद्र ने किया विरोध। अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट में कहा CBI की जांच में केंद्र का हस्तक्षेप नहीं, CBI के खिलाफ अर्जी में केंद्र को जोड़ा गया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जमानत देने के लिए सख्त शर्तें लगाना जमानत से इनकार करने के समान है। उड़ीसा उच्च न्यायालय का आदेश किया रद्द। कुल 40 लाख की सिक्योरिटी राशि हाईकोर्ट ने की थी तय।
INDIA LEGAL presents Courts Roundup.
सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को केंद्र सरकार को विभिन्न राज्य सरकारों के बाद विचार के बाद सामुदायिक रसोई पर पूरे देश को लेकर एक नीति तैयार करने के लिए अंतिम अवसर के रूप में तीन सप्ताह का समय दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पर बल देते हुए कल्याणकारी राज्य की संवैधानिक कर्तव्य है वो यह सुनिश्चित करे कि कोई भूख से ना मरे। प्रधान न्यायाधीश ने कहा कि हम केंद्र सरकार से यूनिफॉर्म पॉलिसी चाहते हैं, आप राज्य सरकार से बात करिए। कॉमन कम्युनिटी किचन पर राज्य सरकार के सुझाव को लें। राज्य सरकार से पूछे कि कैसे स्कीम को लागू किया जा सकता है, इस स्कीम को लागू करने में कितना समय लगेगा।
भुखमरी से निपटने के लिए पूरे भारत में सामुदायिक रसोई स्थापित करने की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र को फटकार लगाई है। कोर्ट ने केंद्र के हलफनामे पर आपत्ति ज़ाहिर की है। ये पहल कोविड 19 महामारी और लॉकडाउन के मद्देनजर भूख और कुपोषण से निपटने के लिए पूरे देश में सामुदायिक रसोई स्थापित करने पर है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, हमें संदेह है, आपका योजना लागू करने का कोई इरादा है। भूख से मर रहे लोगों को भोजन मुहैया कराना हर सरकार की ज़िम्मेदारी है। सुप्रीम कोर्ट ने मामले में केंद्र को तीन सप्ताह के भीतर योजना तैयार करने का आदेश दिया है। साथ ही केंद्र को कहा है कि आखिरी मौका है राज्यों के साथ केंद्र इमरजेंसी मीटिंग कर योजना तैयार करे। सुनवाई के दौरान केंद्र पर नाराज़गी जताते हुए सीजेआई एनवी रमन्ना ने कहा, हमें अंतर्राष्ट्रीय कुपोषण सूचकांक जैसे मुद्दों से सरोकार नहीं है। इसका उद्देश्य तत्काल भूख के मुद्दे पर अंकुश लगाना, भूख से मरने वाले लोगों की रक्षा करना है। अगर आप भुखमरी से निपटना चाहते हो तो कोई भी संविधान या कानून ना नहीं कहेगा। ये पहला सिद्धांत है। हर कल्याणकारी राज्य की पहली ज़िम्मेदारी है कि वो भूख से मर रहे लोगों को भोजन मुहैया कराए। आपका हलफनामा कहीं भी ये नहीं दर्शाता है कि आप एक योजना बनाने पर विचार कर रहे हैं। अभी तक आप सिर्फ़ राज्यों से जानकारी निकाल रहे हैं। आपको योजना के क्रियान्वयन पर सुझाव देने थे, न कि केवल पुलिस जैसी जानकारी एकत्र करने के लिए। कोर्ट उस याचिका पर सुनवाई कर रहा था जिससे हर राज्य में सब्सिडी वाले कैंटीन की शुरुआत करने की मांग की गई थी। पिछली सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा था कि इस तरह के किचन स्थापित करने की ज़िम्मेदारी राज्य सरकारों की होती है। इसने एक बैठक बुलाने के लिए कहा था ताकि एक व्यापक योजना तैयार की जा सके। केंद्र की ओर से पेश अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने कहा कि 9 सितंबर को एक बैठक हुई थी, लेकिन कुछ भी ठोस नहीं निकला। उन्होंने आगे कहा कि एक योजना चार सप्ताह के समय में बनाई जा सकती है। सुनवाई के अंत में कोर्ट ने कहा, हम लोगों को अधर में नहीं छोड़ सकते हैं और कह सकते हैं कि सब कुछ ठीक है। हम भारत सरकार के अफसर सचिव द्वारा दायर हलफनामे से खुश नहीं हैं। देखने पर ऐसा लगता है कि वो अभी भी सुझाव प्राप्त कर रहे हैं। हम अंत में तीन सप्ताह का समय देते हैं एक योजना तैयार करने के लिए उसे यहाँ रखने का समय कोर्ट ने राज्य सरकारों से केंद्र द्वारा बुलाई जा रही बैठक में शामिल होने को भी कहा है। Bureau report. सुप्रीम कोर्ट ने दक्षिण भारत के सबसे महत्वपूर्ण मंदिरों में से एक तिरुपति तिरुमला की दैनिक कार्यों में दखल देने से मना कर दिया। एक श्रद्धालु की शिकायत थी कि मंदिर में धार्मिक रीतियाँ सही तरह से नहीं निभाई जा रही हैं। कोर्ट ने कहा कि धार्मिक नियमों का पालन तय करवाना उसका काम नहीं। इससे पहले आंध्र हाई कोर्ट भी इस मामले में आदेश देने से मना कर दिया था।
रिवरी दादा नाम के श्रद्धालु का कहना था कि तिरुपति तिरुमला देवस्थानम में धार्मिक नियमों का पालन नहीं हो रहा है। मंदिर में गर्भगृह में विभाजित भगवान वेंकटेश्वर की सेवा और अर्चना के लिए पुराने समय से चले आ रहे मानक अब नहीं माने जा रहे हैं। लेकिन chief justice N V Ramana, justice Suryakant और हिमा कोहली की बेंच ने मामला सुनने से मना कर दिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि मंदिर में आरती कैसे होगी या नारियल कहाँ फोड़ा जाएगा, ये तय करना संवैधानिक कोर्ट का काम नहीं है। इससे पहले कोर्ट ने याचिकाकर्ता को मंदिर प्रशासन को ज्ञापन सौंपने को कहा था। कोर्ट ने मंदिर प्रशासन से इस पर जवाब देने को भी कहा था। जवाब में कोर्ट को यह जानकारी दी गई कि मंदिर के सभी अर्चक परम पवित्र स्वामी पेंडा जियंगार और स्वामी चिन्नप्पा जियांगार की निगरानी में काम करते हैं। मंदिर में भगवान विष्णु की पूजा से जुड़े प्राचीन वैखानस आगम के नियमों का पूरी तरह से पालन किया जा रहा है। याचिकाकर्ता ने इस पर विरोध जताते हुए कहा कि नियमों के पालन में कमी है। कोर्ट ने इसे दरकिनार करते हुए कहा कि इस तरह के मसले संवैधानिक न्यायालय के विषय नहीं है। अगर किसी कानून का उल्लंघन हो रहा है तो उसे हम सुन सकते हैं। याचिकाकर्ता को धार्मिक नियमों के पालन को लेकर समस्या है तो उसे वो स्थानीय सिविल कोर्ट में रखें। सुप्रीम कोर्ट ने याचिकाकर्ता को एक बार फिर से कहा कि वो मंदिर प्रशासन के सामने अपनी बातों को रखें। अगर उसे लगता है कि समाधान नहीं हो पा रहा है तो वो उचित कानूनी फोरम में अपनी बात रखें। इधर दिल्ली हाईकोर्ट ने table tennis federation of India से खिलाड़ी मनिका बत्रा को क्लीन चिट देने को कहा। बत्रा ने 25वीं आईटीटीएफ एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2021 के लिए चयन नहीं होने के बाद राष्ट्रीय खेल निकाय के खिलाफ शिकायत की थी। बत्रा ने आरोप लगाया था कि राष्ट्रीय कोच सैमदी रॉय ने ओलंपिक 2020 के लिए क्वालिफाई करने के लिए अपने एक प्रशिक्षु की मदद करने के लिए बत्रा पर एक मैच छोड़ने के लिए दबाव डाला था। इस प्रकार उन्होंने फेडरेशन के प्रबंधन से इस मामले और राय के आचरण की जांच की मांग की थी। न्यायमूर्ति रेखा पल्ली ने सीलबंद लिफाफे में दायर रिपोर्ट का अध्ययन किया और कहा कि बत्रा की ओर से किसी भी कदाचार का कोई सवाल ही नहीं है। न्यायमूर्ति रेखा पल्ली ने ही पहले केंद्र सरकार को बत्रा द्वारा लगाए गए आरोपों की स्वतंत्र जांच करने का निर्देश दिया था। कोर्ट ने टीटीएफआई के कामकाज पर भी नाराजगी जताते हुए कहा कि देश खिलाड़ियों को उनकी शिकायतों के लिए अदालतों का दरवाजा खटखटाने का जोखिम नहीं उठाना चाहिए। कोर्ट ने टीटीएफआई का प्रतिनिधित्व करने वाले वकील से कहा, क्या आपका फेडरेशन स्टैंड लेने और उसने कहने के लिए तैयार है कि उन्हें जो भी कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है, फेडरेशन इसे वापस लेने के लिए तैयार है।
मैंने खेल मंत्रालय द्वारा दायर की गई जाँच रिपोर्ट देखी है। विचार चीजों को हल करने का है, वो मैचों पर ध्यान केंद्रित कर सकती हैं। याचिका में कहा गया है कि टेबल टेनिस एक व्यक्तिगत खेल है, इसके लिए सहायक कर्मचारियों के साथ विशेष प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। ये नियम मनमानी, तर्कहीन, बेतुके हैं और टेबल टेनिस जैसे व्यक्तिगत खेल में उत्कृष्टता हासिल करने के साथ कोई संबंध नहीं है। नियमों की आलोचना करते हुए याचिका में आगे कहा गया है कि अपने सहयोगी स्टाफ के साथ ट्रेनिंग ले रही खिलाड़ी पर गंभीर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा और यदि नियमों को रद्द नहीं किया गया तो उसका प्रदर्शन गंभीर रूप से प्रभावित होगा। इधर अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि CBI एक वैधानिक रूप से बनाए रखा निकाय है और CBI जिस तरह से मामले की जाँच करती है उसमें केंद्र सरकार द्वारा भी हस्तक्षेप नहीं किया जा सकता। केंद्र सरकार का प्रतिनिधित्व करने वाले वेणुगोपाल ने पश्चिम बंगाल सरकार के एक मुकदमे पर आपत्ति जताई, जिसने CBI के खिलाफ दायर एक मुकदमे में केंद्र सरकार को पार्टी के रूप में जोड़ा था, लेकिन CBI को एक पार्टी के रूप में नहीं जोड़ा था। न्यायमूर्ति एल नागेश्वर रॉय की अध्यक्षता वाली पीठ पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा दायर एक मुकदमे की सुनवाई कर रही थी, जिसमें कलकत्ता उच्च न्यायालय के फैसले को केंद्रीय जाँच ब्यूरो द्वारा हत्या और महिलाओं के खिलाफ अपराधों के मामलों में जाँच के आदेश देने के लिए चुनौती दी गई थी, जो कथित तौर पर राज्य में चुनावी हिंसा के दौरान पोस्ट हुए थे। पश्चिम बंगाल सरकार ने संविधान के अनुच्छेद 131, जो कि केंद्र राज्य विवादों के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय का मूल अधिकार क्षेत्र से संबंधित है, इसके तहत अपने मूल दीवानी मुकदमे में दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 के प्रावधानों का उल्लेख किया था। राज्य सरकार से अनुमति प्राप्त किए बिना और प्राथमिकी दर्ज करने के साथ आगे बढ़ रहे, जैसे कि कानून के तहत अनिवार्य है। न्यायमूर्ति विनीत सरन और न्यायमूर्ति अनिरुद्ध बोस की पीठ ने 28 सितंबर को केंद्र और अन्य प्रतिवादियों से जवाब मांगा था। केंद्र ने अपने जवाब हलफनामे में तर्क दिया कि किसी भी मामले की जाँच के लिए केंद्रीय जाँच ब्यूरो के लिए सहमति वापस लेने के लिए राज्य सरकार का आदेश या सभी मामलों में सहमति वापस लेने का व्यापक आदेश धारा एक तहत शक्ति का एक अल्ट्रा वायरस का प्रयोग होना है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जमानत देने के लिए सख्त शर्तें लगाना जमानत से इनकार करने के समान है। न्यायमूर्ति नागेश्वर राव और न्यायमूर्ति बी आर गवई की खंडपीठ ने उड़ीसा उच्च न्यायालय के आदेश को रद्द करते हुए याचिकाकर्ता को 20 लाख रुपए नगद जमा करने और जमानत के लिए 20 लाख रुपए की अचल संपत्ति को सिक्योरिटी के रूप में रखने पर जमानत देने का निर्देश दिया। याचिकाकर्ता भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ सड़सठ।
चार सौ अड़सठ, चार सौ इकहत्तर, चार सौ बीस के तहत अपराध करने के एक आपराधिक मामले में आरोपी है। याचिकाकर्ता को उड़ीसा उच्च न्यायालय ने 25 मार्च 2021 को जमानत दी दी थी, जिसके अधीन उसे 20 लाख रुपए नकद जमा करने और 20 लाख रुपए की अचल संपत्ति को सिक्योरिटी के रूप में रखने का निर्देश दिया था। याचिकाकर्ता को 20 लाख रुपए नकद जमा करना होगा और 20 लाख रुपए की अचल संपत्ति को सिक्योरिटी के रूप में रखना होगा। याचिकाकर्ता पश्चिम बंगाल राज्य नहीं छोड़ेंगे। वो प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से किसी भी गवाह को प्रलोभन, धमकी या मामले के तथ्यों से परिचित वादे के माध्यम से अदालत के समक्ष ऐसे तथ्यों का खुलासा करने या सबूतों से छेड़छाड़ नहीं करेंगे। वो मुकदमे की समाप्ति तक प्रत्येक पंद्रह दिनों में मामले की जाँच अधिकारी के समक्ष रिपोर्ट करेगा। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा कि जब एक कर्मचारी को किसी विशेष परियोजना के लिए नियोजित किया जाता है तो सब परियोजना समाप्त हो जाती है, उस कर्मचारी की सेवाएँ भी समाप्त हो जाती है और इसलिए ऐसे कामगार को स्थायी दर्जा नहीं दिया जा सकता। न्यायमूर्ति सिद्धार्थ वर्मा की खंडपीठ ने लाल मोहम्मद एंड अन्य बनाम Indian railway construction company limited मामले में सर्वोच्च न्यायालय के फैसले पर भरोसा करते हुए ये टिप्पणी की। इसमें ये माना गया कि ऐसे कामगार को कंपनी का कर्मचारी नहीं माना जा सकता, जिसके तहत कई अन्य परियोजनाएँ चलती हैं। याचिकाकर्ता को Indian railway construction international limited द्वारा शुरू में मध्य प्रदेश में छह महीने की अवधि के लिए आकस्मिक आधार पर एक चपरासी के रूप में नियुक्त किया गया था। इसके बाद इसे समेकित के साथ ही मासिक आधार पर एक सौ छियानवे रुपए का वेतन और महँगाई भत्ते के साथ फिर से नियुक्त किया गया था। ये काम याचिकाकर्ता ने चार साल की अवधि तक जारी रखा और इसके बाद उसे नियमित वेतनमान में लाया गया। फिर याचिकाकर्ता को उन्नीस सौ तिरानवे में विद्या नगर परियोजना से रिहंद नगर परियोजना जिला के स्थानांतरित किया गया। हालाँकि उन्नीस सौ अट्ठानवे में याचिकाकर्ता को एक नोटिस दिया गया था। फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे से उसकी सेवाओं को समाप्त कर दिया जाएगा। इसके बाद इसने एक औद्योगिक विवाद खड़ा किया और पिछले वेतन के साथ उनकी बहाली के लिए प्रार्थना की। सर्वोच्च न्यायालय ने यह भी पाया कि याचिकाकर्ता कंपनी की सेवाओं में नियमित होने के हकदार नहीं है, क्योंकि वो कंपनी के कर्मचारी नहीं हैं। हालाँकि ये माना गया कि याचिकाकर्ता मुआवजे के हकदार हैं और उसके बाद अपीलें खारिज कर दी गई हैं। इस पृष्ठभूमि के खिलाफ ये पाते हुए कि याचिकाकर्ता के मामले में लाल मोहम्मद मामले के साथ समानता थी, अदालत ने रिट याचिका को कहते हुए खारिज कर दिया कि रिट याचिका में कोई हस्तक्षेप जरूरी नहीं है।
इलाहाबाद हाईकोर्ट ने पिछले सप्ताह जौनपुर में 24 वर्षीय युवक की हिरासत में हुई कथित मौत के मामले की उचित तरीके से जाँच नहीं करने पर सीबीआई को कड़ी फटकार लगाई। सीबीआई मामले में आरोपी पुलिस वालों को गिरफ़्तार करने में विफल रही। जस्टिस सूर्य प्रकाश केसरवानी और जस्टिस पीयूष अग्रवाल की खंडपीठ ने कहा कि सीबीआई द्वारा दायर हलफनामा पूरी तरह से असंतोषजनक है और ये संकेत देता है कि आरोपी व्यक्तियों जो कि पुलिसकर्मी हैं, उन्हें गिरफ़्तार करने के लिए कोई ठोस प्रयास नहीं किया गया था। हलफनामे में सीबीआई ने पुलिस अधिकारियों, संदिग्धों, आरोपी व्यक्तियों का विवरण दिया और ये भी कहा कि उनकी सीडीआर, आईडीपीआर की जाँच की गई, उनके ज्ञात पतों पर छापेमारी की गई, खोजबीन की गई और एनबीडब्ल्यू के निष्पादन के लिए उनके वर्तमान ठिकानों को जानने के लिए सोर्स तैनात किए गए हैं। ये भी कहा गया है कि स्थानीय पुलिस द्वारा सीजेएम जौनपुर की अदालत से गिरफ्तारी वारंट जारी किया गया था। हालाँकि अदालत ने कहा कि आरोपी व्यक्तियों को दो महीने से अधिक समय के बाद भी गिरफ़्तार नहीं किया गया। अदालत ने अगली तारीख पर सीबीआई से हलफनामा मांगा। सीबीआई से कहा गया कि वो पूर्व में दिए गए अपने बयान पर अपना रुख स्पष्ट करें कि सीबीआई जाँच पूरी होने के बाद ही आरोपियों को गिरफ्तारी करती है। ये मामला 24 वर्ष के एक युवक की हिरासत में कथित मौत से संबंधित है, जिसे पुलिस पार्टी जबरन उसके घर से उठाकर पुलिस थाने में ले गई थी। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने वरिष्ठतम वकील सौरभ कृपालु को दिल्ली हाईकोर्ट का जज बनाने का फैसला किया है। खास बात यह कि भारत के पहले समलैंगिक जज वो हो सकते हैं। ये फैसला न्यायपालिका के इतिहास में भी एक मिसाल बन सकता है। सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने पहली बार किसी समलैंगिक को जज बनाने का फैसला किया है। अगर उनकी नियुक्ति हो जाती है तो भारत के पहले समलैंगिक जज होंगे। इस बारे में सुप्रीम कोर्ट की ओर से बयान जारी किया गया है, जिसमें बताया गया कि 11 नवंबर को कॉलेजियम की बैठक हुई थी, जिसमें उनके नाम पर सिफारिश की गई थी। इससे पहले इस साल मार्च में भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबड़े ने केंद्र सरकार से सौरभ कृपाल को जज बनाए जाने को लेकर पूछा था कि सरकार इस बारे में अपनी राय स्पष्ट करे। वैसे इससे पहले चार बार ऐसा हो चुका है कि उनके नाम पर जज बनाए जाने को लेकर राय अलग रही है। सौरभ कृपाल के नाम पर सबसे पहले कॉलेजियम ने 2017 में दिल्ली हाईकोर्ट का जज बनाए जाने को लेकर सिफारिश की थी। सौरभ कृपाल ने दिल्ली के सेंट स्टीफन कॉलेज से ग्रेजुएशन की है। वहीं उन्होंने ग्रेजुएशन में लॉ की डिग्री ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से ली। पोस्ट ग्रेजुएशन कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से किया। सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने दो दशक तक प्रैक्टिस की। फिर उन्होंने यूनाइटेड नेशंस के साथ जिनेवा में भी काम किया। सौरभ की ख्याति नवतेज सिंह जौहर बनाम भारत संघ के केस को लेकर भी की जानी जाती है। धारा 377 हटाए जाने को लेकर याचिकाकर्ता के वकील थे। सितंबर 2018 में धारा 377 को लेकर जो कानून था, उसे सुप्रीम कोर्ट ने रद्द किया था।
शीना बोरा मर्डर केस में गिरफ्तार इंद्राणी मुखर्जी की जमानत याचिका खारिज हो गई है। बॉम्बे हाईकोर्ट ने याचिका खारिज की है। अब वो सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाएँगे। साल 2015 में गिरफ्तार इंद्राणी की अब तक जमानत नहीं हो पाई है। पिछले वर्ष अगस्त में भी मुंबई की विशेष सीबीआई अदालत ने इंद्राणी की जमानत याचिका खारिज कर दी थी। कोर्ट ने कहा था कि जमानत पर रिहाई होने के बाद आरोपी द्वारा अभियोजन पक्ष के गवाहों को प्रभावित करने की आशंका से इंकार नहीं किया जा सकता। न्यायाधीश ने उस समय कहा था कि इसमें कोई शक नहीं है कि आरोपी प्रभावशाली और अमीर शख्स है। अंततः अभियोजन पक्ष के गवाहों को प्रभावित करने की संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता। मेडिकल आधार पर कई बार जमानत हासिल करने में नाकामी के बाद मुखर्जी ने पिछले साल दिसंबर में एक अन्य याचिका दायर कर मामले में गुण दोष के आधार पर जमानत मांगी थी। गौरतलब हो कि शीना बोरा मर्डर केस में सीबीआई ने अपनी जांच बंद करने का फैसला किया है। इस मामले में शीना की मां और पूर्व मीडिया कार्यकारिणी इंद्राणी मुखर्जी मुकदमे का सामना कर रही है। सूत्रों ने पिछले दिनों बताया था कि जांच एजेंसी ने मुंबई की स्पेशल कोर्ट में कहा कि 2012 में हुए इस मर्डर को लेकर उसकी जांच पूरी हो गई है। सीबीआई ने इस मामले में तीन चार्जशीट और दो सप्लीमेंट्री चार्जशीट फाइल की है, जिसमें इंद्राणी मुखर्जी, उसके ड्राइवर शैटमवर राव और पूर्व पति संजीव खन्ना और पीटर मुखर्जी को आरोपी बनाया गया है। इंद्राणी को वर्ष 2015 में 25 वर्षीय शीना बोरा के मर्डर के आरोप में गिरफ्तार किया था। शीना पहली शादी से इंद्राणी की बेटी थी। चलिए इसी के साथ कोर्ट्स राउंडअप में इतना ही। नमस्कार।
INDIA LEGAL presents Courts Roundup.